ये बाथरूम का सीपी फिटिंग है। ये बाथरूम का सीपी फिटिंग कंप्लीट है। यहाँ पे गीजर लगा हुआ है। ये गीजर लगा हुआ है यहाँ पे। ये बाथरूम कंप्लीट हो गया है सीपी फिटिंग। यहाँ पे आपका डब्ल्यू सी हो गया। इस डब्ल्यू सी का फ्लश टैंक साथ में है। आप देख सकते हैं इसमें सब में हम लोगों ने सिलिकॉन मारा है। सिलिकॉन मारने से उसमें से बदबू आने का चांस नहीं रहता है और सिलिकॉन छोड़ता भी नहीं है। सीमेंट मारिएगा तो निकलने का चांस रहता है। ये आपका मिक्सचर हो गया जेड स्प्रे का। आप देख सकते हैं जेड स्प्रे है, इसका मिक्सचर हो गया ठंडा गर्म के लिए। समय पानी चालू है। ये देखिए डब्ल्यू सी, ये डब्ल्यू सी में भी पानी चालू है, देख सकते हैं आप। सब चेकिंग हो गया है पानी चालू करके। कहीं लीकेज हो तो आदमी एक साथ रिपेयरिंग कर सकता है, इसके लिए चेकिंग किया है। यहाँ पे आप एंगल का है डब्ल्यू सी का। यहाँ पे आपका मिक्सचर हो गया ये ये मिक्सचर है यहाँ पे लगा हुआ। ये यहाँ पे मिक्सचर लगा है, ये ऊपर शावर है। आप देख सकते हैं इधर शावर गया है ऊपर इसका, ये शावर हुआ इसका। इसमें इस समय पानी चालू है, ये देखिए पानी आ रहा है, इसमें पानी चालू है। ऊपर गीजर हो गया, ये देखिए शावर में से पानी आ रहा है, सब चालू है इधर। ये आप देखिए इधर बाहर वॉश बेसिन है, इधर वॉश बेसिन लगा हुआ है। आप देख सकते हैं इसके नीचे जो रहता है एक पैड जैसा लगा हुआ वो नहीं है इसमें। इसका हाइट एट फाइव रहता है टाइल्स से।
ये पिलर का कुआ इसमें भी पानी चालू है। ये देखिए सब में पानी फानी सब में चालू है। बाथरूम टेस्टिंग हो गया है। हर एक चीज़ लगा के बाथरूम टेस्टिंग हम लोग ने कर दिया अभी। ये आप देख सकते हैं। इधर एक भी ये पूरा खाली है। इधर सफ़ाई करने के लिए उसको आसान तरीके से सफ़ाई कर सकता है नीचे। इसका नीचे से 85 रहता है। इसका शीशा हो गया। इधर साबुन रखने के लिए साबुन, शैम्पू कुछ भी रख सकता है इस पे। ये देखिए आप, ये शीशा हो गया इसका। ये फिटिंग पूरा ओके हो गया है इसका भी सीपी फिटिंग पूरा ओके है, कंप्लीट बाथरूम हो गया है। डब्ल्यू सी हर एक चीज़ लग चुका है इसमें, कंप्लीट हो गया बात।